नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं Eknews24 और इस वक्त हम हैं Rajgir में मौजूद, जहां पर हम आपको यहां के एक एक पर्यटन स्थल से रूबरू करवा रहे हैं। और इसी कड़ी में अब उस जगह पर आ गए हैं जहां पर कहा जाता है कि भगवान कृष्ण के रथ का पहिया फंसा था और वहीं पर ये जो है निशान पड़ गया। आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से कि ये वही जगह है जहां पर ये मान्यताएं हैं और Mahabharat में जिसका जिक्र मिलता है कि यहीं पर भगवान कृष्ण का जो है रथ का पहिया धंस गया था, जिसे निकालने के लिए इतने दूर तक जो है इसके निशान बन गए हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से ये वही अवशेष जो है यहाँ पर मौजूद है जिसका जिक्र जो है इतिहास में है, एंशिएंट हिस्ट्री में है। आप देखिए तस्वीरों के माध्यम से कि ये जगह जो है इसको घेर कर संरक्षित किया गया है, इस जगह को निशानी के तौर पर रखा गया है और इधर आप भगवान कृष्ण की मूर्ति भी देख सकते हैं। एक बार हम विस्तार से भी बता देते हैं कि क्या है इस जगह की मान्यता। दरअसल ये जो है Rajगृह का ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व है। यहाँ पर जरासंध ने यहीं पर श्री कृष्ण को हराकर मथुरा से द्वारिका जाने को विवश किया था, ऐसा भी कहा जाता है। इसका उल्लेख Mahabharat में जरासंध के राज्य के रूप में मिलता है, जो कि कृष्ण और उसके यादव कबीले के कट्टर विरोधी हुआ करते थे। जबकि Rajgir के नींव की सही तारीख तो याद नहीं है, लेकिन माना जाता है कि यह शहर लगभग तीन हजार साल पुराना है। Rajgir शहर मगध राज्य की पहली राजधानी थी और एक ऐसा राज्य जो अंततः मौर्य साम्राज्य में विकसित हुई। इस शहर का उल्लेख भारत के सबसे बड़े साहित्यिक महाकाव्य Mahabharat में इसके राजा जरासंध के माध्यम से मिलता है। यहीं पर भीम ने श्री कृष्ण की सहायता से राजा जरासंध को मल्लयुद्ध में हराकर उनका वध कर दिया था और जरासंध के अखाड़े के रूप में भी जाना जाने वाला अखाड़ा इसी जगह पर मौजूद है। यानी कि ये जो है Jarasandha Ka Akhara, उससे आगे बढ़ते हैं तो बिंबिसार का जेल है और उससे भी आगे बढ़ते हैं तो भगवान कृष्ण के रथ के पहिए का जो जिक्र मिलता है इतिहास के पन्नों में, वो जगह मौजूद है जहां पर हम आपको इस वक्त लेकर आ गए हैं और आपको हम तस्वीरों के माध्यम से दिखा रहे हैं कि ये जगह जो है यहाँ पर मौजूद है और इसका जो है प्रमाण मिलता है। यूं ही इतिहास में इसका जिक्र नहीं है, यूं ही इतिहास के पन्नों में कुछ दर्ज नहीं होता। और ये निशान जो है आप देख सकते हैं काफ़ी दूर तक है और इस जगह को बाउंड्री करके संरक्षित किया गया है। सरकार इस पर ध्यान भी देती है और इसे ऐतिहासिक धरोहर के रूप में जो है संरक्षित किया गया है।
आप देखिए कि चट्टानों पर कितनी गहरी निशाने हैं और मान्यता है कि भगवान कृष्ण के रथ के पहिए की वजह से ये निशान पड़े थे, इसलिए जाहिर सी बात है कि इन बातों को नकारा नहीं जा सकता कि इतिहास में जो है इस सच्चाई का जिक्र नहीं है। इसका जो है गवाह है ये जगह जहाँ पर आप देख रहे हैं। हालांकि यहाँ पर अभी ज़्यादा भीड़ नहीं है क्योंकि शाम का वक्त हो चुका है और मलमास मेले की वजह से जो है भीड़ छट गई है, क्योंकि भीड़ आपको इस वक्त मेले में नज़र आएगी। लेकिन यहाँ पर हम आ गए हैं जहाँ पर कहा जाता है कि भगवान कृष्ण के रथ के पहिए का निशान यहाँ पर है और उसी जगह पर इस वक्त हम आपको मौजूद है और वहाँ पर हम आपको लेकर आए थे। और देखिए कि ये जगह भी जो है, जैसा कि अक्सर हम आपको बताते आए हैं कि ये भी जगह जो है पहाड़ियों से घिरी है, पहाड़ों के बीच में ये जगह है। और ऊपर की तरफ अगर आप देखते हैं तो इस वक्त हम उस नीचे वाले स्थान पर मौजूद है जहां पर ये जगह है। इसके लिए आप देखेंगे कि काट कर इस जगह को संरक्षित किया गया है पहाड़, जिस वजह से यहाँ पर ये निशान भी बने हुए हैं। हालांकि इसके ऊपर देखें तो भगवान कृष्ण की मूर्ति दिखाई दे रही है और साथ ही ये जो पहाड़ है जिस पर मंदिर बना हुआ है वो भी दिखाई दे रहा है। और इस जगह पर आकर हम आपको इस जगह से रूबरू करा रहे थे, आंखों देखा वो हाल बता रहे थे जो कि हम खुद देख रहे हैं कि इतिहास के पन्नों में क्या कुछ लिखा गया है और इसमें कितनी सत्यता है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।